हलो गाइस मैं आपके होस्ट और दोस्ट प्रियंका आप सभी का स्वागत करते हूँ आपका खास मन पसंदीदा प्रोग्राम भोश्प्री दंगल भोश्प्री दंगल का ये प्रोग्राम हम इसलिए हमने आप सभी के लिए आप सभी लोगों के लिए ले कर आते हैं क्योंकि हम आप सभी को अलग अलग छेतर की अलग अलग कहानिया अलग खबरे आप सभी को बताते हैं और कोशिश करते हैं कि आप सभी लोगों को अलग यूपी के साथ जुड़ी होती है चाहे वो फिल्मी जगत की हो चाहे वो खेल छेतर का हो खेल जगत का हो या फिर राजनीती का हो और देखा जाए तो विहार की राजनीती हमेशा से सुर्ख्यों में रही है हमेशा से उसके चर्चाएं होती रही है और हमेशा देखा जाए तो विहार की राजनीती में कुछ ऐसी हरकम मचते रहते कुछ ऐसी संसनी होती रहती है जिसके वारे में हर कोई जान लौसाता है ऐसा ही कुछ इस बार भी हुआ देखा जाए तो लालु परशादी आदव आर जेडी सुप्रीम और लालु परशादी आदव के बड़े बेटे तेश-प्रताप यादव और तिजश्वी यादव जो तोड़ कर अब देखा जाए तो विहार का बार तोड़ वो अपनी और करने की पुरी-पुरी कोश्र कर रहे हैं लेकिन इन दोनों के बीच कटबंधन तूपने के बाद जो नोग छोग जारी है उसका एक अलग ही अंदाद एक अलग ही तरीका आप देखने के बलबाए हाल तो नोग वैसे ही पक्ष भी पक्ष में हैं लेकिन समय आने पर यह सरकार भी बनाते हैं समय आने पर यह अलग हो जाते हैं तो वहीं देखिए एक यह भी ख़बर है कि आज तेजस्वी जो कि अभी इन दोनों के बीच नोग जोग की खबर चल रही थी आखिरकार इन्हों न बिहार की राजनीति बहुत समय पहरे से ही दिल्चस्प रही है हमेशा विहार की राजनीति में घोई न कोई दीनाएं मों रहते रहते हैं जो कि बिहार की जनता और वहां के राजनेतां को चोका नेते हैं उसे में से एक हमारी कहानी इंजिदों जब सबसे जादा चर्शाओं में वो है आरजीडी सुप्रीवो लालु ब्रशाद यादड के छोटे बेते देजरषरी पिरनाता तीज़श्वी यादब के साथ बिहार के मुख्यमंत्री रह लालों पिशार यादब के साथ जोड़ है जीहां दोस्तों अभी हाली मिनसे जुड़ी एक खवर आई है कहा जाए बिहार के मुख्यमंत्री निवीश उमार ने आज पूदुरु पर मंत्री और नेता प्रतिपक्ष दिजस्वी यादव का सपना पूरा कर दिया दणासल में आज मुख्यमंत्री नितीश हुमा ने विहार का पहला और देश का सबसे लंबा डबल डेकर फ्लाइवर का छप्रा में सिला निवास किया जी हां आपको बता दे सिला न्यास से ठीक पहले दिजस मंत्री नितीम गटगरी जी ने मिलकर उसके विशेश सहयोग और देश के पहले डबल डेकर पूल की रूप रेखा तैयार की आज उसका सिला न्यास होने जा रहा है जजश्वी यादव ने अपने च्वीट के माध्यम से जन्ता को बताने की कोशिश की क्योंकि मेहनत की अस का सबना हमने देखा था वो अब पूरा हो चुका है आपको बता दे कि छप्रा के गांधी चौक से नगरपाली का चौक के बीच ये डबल डेकर फ्लाइओवर बनेगा विहार राज जिपुल निर्मान निगम के देश रेखा में ये फ्लाइओवर चार साल पूरा होच जा के निगमें रहे 1.8 km लंबा है मगर चौप्रा में बन रहा डबल टेकर फ्लाइओवर 3.5 km लंबा होगा वहीं उसकी चौड़ाई 5.5 मीटर की होगी इसी के साथ देखा जाए तो कहना है कि चौप्रा में बन रहे डबल टेकर फ्लाइओवर के निर्मान में 411 कुरों इससे पर चड़ने के लिए रैप विखारी ठाकुर चौक से गानी मेरान की ओर होगा इस पर ABS स्कूल के समीब से चड़ा जा सकेगा इससे गाधी चौक और नगरपाली का चौक होते हुए बस स्टैन तक जाएगा जिससे सिवान की ओर से आने माले वाहन विखारी ठाकुर चौक होते हुए आगरा हाजिपूर और पटना जाने के लिए निकाफ जाएंगे पैसे दोस्तों कुल मिला कर देखा जाए तो भले ही हमारे दुभा विहार के मुखे मंत्री नितीश कुमार के साथ साथ हमारे पूर्वे मंत्री रहे जीहां पू भंदर तूट गया हो भले ही अलालो परशाद यादव और नितीश कुमार के रास्ते को समय साथ चल कर फिर अलग-अलग हो गए हो लेकिन देखा जाए तो इन दोनों का सपना भी एक जैसा ही है और ये हमेशा पिहार की जनता के साथ में जुलकर काम करना चाहते हैं और कही ही ऐसा ना हो कि इस बार साल 2019 के होने वाले लोग समय लेक्शन की ये तैयारी की जा रही हो जिसमें सभी राजनेता एक साथ एक जुट होते नजर आ रहे हैं जिहां देखा जाए तो एक तरफ जहां पिजस्पी यादव इस तरह के से जुट कर नितीश कुमार का साथ दे र रहे हैं तो वहीं दूसरी तरफ के अगर बात करें तो दूसरी तरफ हमारे खास लालो परशाद यादव के बड़े बेटे तेज परताब यादव अलग अपना रही हैं लोगों को खुश करने के लिए और अलग अलग तरह की वीडियो शेयर कर रहे हैं जो कि आपने हमारे रिपोर्ट के जरिये देखा ही होगा जिहां दोस्तों तो आपको दिखाएंगे आगे हमारे लालो परशाद यादव के बड़े बेटे तेज परताब यादव अपने राजनीदी पार्टी के लिए आपने क्या हतकंडे अपना रहे हैं और किस तरीके से नए धर्शकों को नई तरह से द्यानतास के तरह से उन्हें लुभाने की कोशिश कर रहे हैं और आपको बता दे कि इसी के साथ तेज प्रताब यादव और तेज प्रिजश्वी यादव दोनों ही साल 2019 में होने वाले लोग सवाचनाव को लेकर का आप जादा एक्साइटेट भी हैं और हलग अलग अलग तरीके से हमें कुछ ना कुछ तया करने की कोशिश कर रहे हैं तो वहीं मितीश कुमार की वी अगर बात की जाए तो वो भी भाई पीछे कहा हटने वाले हैं वो भी एक मंजे हुए खिलाडी माने जाते हैं और साल 2019 में होने वाले लोग सवाचनाव को जीतने के हाले हैं अपने जीत को हाशिद करने के लिए और इसकी शुरुवार अधी से ही शुरू हो चुकी है इसका अगाज अधी से ही शुरू हो चुका है लेकिन इसका अन्जाम कैसा होगा ये तो साल 2019 में लोग सवाजनाव होने के बाद ही पता चल पाएगा तो देखा अपने दोस्तों की आखिरकार हमारे बिहार के मुख्य मंत्रे निदीश कुमार और दूसरी तरफ आर जेडी के इस समय पर बात दोर सम्हाले तिजस्वी यादव इन दोनों एक दूसरे के साथ देखा जाए तो कहीं न कहीं इनका साथ हमेशास रहा है चाहे पक्ष भी पक्ष में रहें ये लोग चाहे एक साथ गटवंधन में रहें लेकिन गटवंधन तूटने के बाद भी ये दो लों कहीं न कहीं एक साथ नज़र आते हैं निटीश कुमार की तरफ से इस तरह की बात इस सामने आई है उसे देखकर ऐसा ही लगता है कि आज नहीं तो कल एक बार फर से शायद ये पार्टी एक साथ हो लेकिन भविश्य का कुछ कहा नहीं जा सकता फिलहाल तो हर पार्टी चाहे हम बात करें निदिश कुमार की चाहे हम बात करें तेजस्वी की पार्टी आजजेडी की चाहे बीजबी कॉंगरेस जितने भी तमाम राजनिती पार्टिया हैं वो सारे हतकंडे अपना रही है और इसका कारण है इसकी वज़ा है साल 2019 में होने पाले लोग सभग चुना जिसमें हर पार्टी अपने आपको आगे ले जाने की पूरी पूरी कोशिश कर रहा है जी हां इसी वज़ा से अभी हाल ही में कल और परसो तेज प्रताप यादब जो के लालू परशाद यादब के बड़े बेटी हैं उनका एक वीडियो वारा और कहीं न कहीं देखा जाए तो उनका ये उनकी तरफ से ये कोशिश की जा रही है कि लोग सभा चुना आते आते हैं वो जन्ता के नजरों में एक राज नेता ही सही और लेकिन एक हीरो की तरह हुपरे लेकिन देखते हैं दोस्तों आगे 10 साल 2019 तक में कौन से ऐसे नेता है जन्ता के नजरों में तो कौन से अभी में कौन से ऐसे नेता है जो सिर्फ हीरो से जीरो बन कर रह चाते हैं ये देखना खाफी बिल्चास होगा लेकिन फिलहाल आज के हमारे पुछ फिर दंगल के प्रोग्राम में इतना ही उम्मीद करते हैं आप सभी लोगों को प्रोग् इशकुमार और प्रतेश प्रताप के साथ साथ जश्वी याद अब कि ये बाते और उनकी खबर आप सबीको अच्छी लगी है इनकी नोग जोग अच्छी लगी तो हमारे प्रोग्राम में कमेंट बॉक्स में लिकर जरूर बताईए और साथ ही साथ आपको अगर जो कोई जान नहीं हो कोई घवत जान नहीं हो वो भी पूछ सकते हैं भुश्वी इंडस्ट्री के साथ जुड़े रहने के लिए चैनल एक्साइं यूज भुश्विया को अभी सब्सक्राइब किजिए बाल आइकन का बटन दवाईए और मुझे दीजिए इजारत कल मैं आपके सा झाल